आ गया हूँ आप लोगों के लिए एक और अमेजिंग JavaScript का क्वेश्चन लेके। Write a program to check the length validity of password minimum eight digit. इस तरीके का क्वेश्चन आपसे किया जा सकता है, यानी कि आपको पासवर्ड का वैलिडिटी चेक करना है, मिनिमम एट डिजिट का पासवर्ड होना चाहिए, ठीक है। तो हमने एक इनपुट फील्ड बना लिया है, यूजर से इनपुट लेंगे और उसका लेंथ चेक करेंगे क्या वो एट डिजिट का है कि नहीं, और चेक पे क्लिक करते ही हम यहीं पर रिजल्ट शो करेंगे, ठीक है। तो मैंने प्रिपरेशन कर लिया, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक इनपुट फील्ड एक बटन बना लेना है और उसके नीचे एक एच टू ऐसे डिफाइन कर लेना है। अभी हमने स्क्रिप्ट का कोई कोड नहीं लिखा है। उससे पहले मैं बता दूं, इस वाले project यानी कि जो प्लेलिस्ट होगा इसके अंदर ये वीडियो जाएगा, स्टेप बाय स्टेप दिखेगा, सब कुछ समझ में आएगा। सबसे पहले आपको बटन को सेलेक्ट कर लेना है, तो एक वेरिएबल बनाएंगे जरा इस तरीके से लेट बीटीएन के नाम से, और यहाँ पर जो हमारा डॉक्यूमेंट है उसके अंदर से डॉट क्वेरी सिलेक्टर इस फंक्शन को कॉल करेंगे और बीटीएन यानी कि बटन जो है हमारा उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो इससे बटन आपका सेलेक्ट हो जाएगा। इनपुट फील्ड भी सेलेक्ट करेंगे और एच टू को भी सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप इनपुट के नाम से वेरिएबल बना लीजिए और यहाँ पर आप इनपुट लिख दीजिए, यानी कि इनपुट फील्ड सेलेक्ट हो जाएगा इससे। और यहाँ पर आप एच टू लिखिए और यहाँ पर आप एच टू के नाम से वेरिएबल बना लीजिए, ठीक है, ये हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, बटन पे क्लिक करते ही तो बटन डॉट ऑन क्लिक इस इवेंट को डिफाइन करिएगा इस तरीके से। एरो फंक्शन का डिफिनेशन करिए या आप फंक्शन कीवर्ड के साथ डिफिनेशन कीजिए, कोई भी इशू नहीं है। इस बटन पे क्लिक करते इसका लेंथ चेक करना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, वो वैल्यू चाहिए, तो एक वेरिएबल बनाइए जरा लेट वैल्यू के नाम से, और यहाँ पर आप वैल्यू को रीड कर लीजिए। तो इनपुट डॉट वैल्यू ऐसे डिफाइन करेंगे, यानी कि इनपुट डॉट वैल्यू ये रीड हो जाएगा। अलर्ट करके आप देख सकते हो जो भी यूजर ने इनपुट किया है वो आपको मिल जाएगा अगर आप वैल्यू को प्रिंट करेंगे तो। नोटिस करिए मैंने रिलोड किया, यहाँ पर आ जाएंगे और मैंने इस तरीके से लिखा Just For Code, कुछ भी आप लिख सकते हैं। मैंने क्लिक किया, ये देखिए Just For Code हमें वैल्यू में मिल गया। इसी का लेंथ चेक करना है, तो सपोज करो यूजर ने यहाँ पर पासवर्ड इनपुट किया कुछ इस तरीके से, इसका लेंथ चेक करना है आपको। तो ऑलरेडी यहाँ पर है ये चीज़ जो यूजर इनपुट कर रहा है, आप यहाँ पर लेंथ के नाम से एक वेरिएबल बनाओ और यहाँ पर जो है आप ये जो वैल्यू है इसका लेंथ चेक कर लो। तो वैल्यू डॉट लेंथ, ये सब एक, एक, एक ही लाइन में किया जा सकता है, यानी कि लेंथ फंक्शन को आपको कॉल करना है इस तरीके से, सॉरी लेंथ कीवर्ड को कॉल करना है, कोई फंक्शन नहीं है JavaScript के अंदर, आपको लेंथ मिल जाएगा। अलर्ट करके अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको लेंथ मिल रहा होगा लेंथ वाले वेरिएबल के अंदर। अच्छा, यहाँ पर हमने लेट या कॉन्स्ट कुछ भी डिक्लेयर नहीं किया, तो आप लेट ही डिक्लेयर कर दीजिए, ठीक है। तो हमने सबसे पहले इनपुट फील्ड का वैल्यू रीड किया, उसके बाद हमने लेंथ निकाल लिया। ये सब एक ही दो लाइन के कोड है, लेकिन हम थोड़ा सा स्टेप बढ़ा रहे हैं ताकि आपको समझ में आए कि क्या क्या हो रहा है। लोड करके टेस्टिंग करेंगे। मैंने यहाँ पर इस तरह से इनपुट किया और क्लिक करूंगा, नोटिस करिए लेंथ क्या मिला फाइव। इसी पे आपको कंडीशन लगाना है, तो यहाँ पर आप चेक करिए इस तरीके से, इफ जो लेंथ है हमारा क्या वो लेस देन या इक्वल टू किससे।
या आप ऐसे चेक कर सकते हो ग्रेटर देन या इक्वल टू एट। अगर एट से बड़ा है या उसके बराबर है तभी हम एस टू का यूज करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे इनर टेक्स्ट और यहाँ पर डिफाइन करेंगे हम पासवर्ड इज वैलिड, ऐसे मैंने मैसेज दे दिया, ठीक है। उसके बाद एल्स का यूज करेंगे, एल्स डिफाइन करिएगा इस तरीके से और यहाँ पर आप एस टू का ही यूज करिएगा, लिखिएगा डॉट इनर टेक्स्ट या इनर html कुछ भी आप लिख सकते हो, मैंने इनर टेक्स्ट का ही यूज किया और यहाँ पर लिखेंगे हम your enter minimum, enter minimum eight digit, eight, ऐसे मैसेज आप दे सकते हो पासवर्ड, ठीक है। तो ये छोटा सा प्रोग्राम था, इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसको ऐसे आपको सॉल्व करना है। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेंगे। अगर हमारा जो पासवर्ड है जो यूजर ने इनपुट किया है वो अगर एट से बड़ा होगा या एट से बराबर होगा तो ये प्रिंट होगा, अगर एट से छोटा होगा तो ये प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया, अभी मैं थोड़ा सा कम पासवर्ड इनपुट करता हूँ, क्लिक करूंगा, नोटिस करिए enter minimum eight digit password, ये मैसेज आ गया। अगर हम एट डिजिट भी यहाँ पर इनपुट कर देते हैं और क्लिक करेंगे तो password is valid, is valid. कुछ कम कर देंगे तो enter minimum eight digit password, ज़्यादा कर देंगे तब भी इससे कोई इशू नहीं है, पासवर्ड वैलिड मैसेज आएगा, लेकिन मिनिमम आपको एट डिजिट रखना था। क्वेश्चन का डिमांड यही था, इस तरीके से आपको सॉल्व करना है ऐसे क्वेश्चन को, स्पेशली जब आपसे JavaScript के अंदर ऐसा क्वेश्चन किया जाएगा तब, ठीक है। तो यही तरीका होगा सॉल्व करने का। I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। कुछ भी इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of Just for Code. See you soon. जय हिंद, जय भारत।